दोस्तों आज के दौर में नूडल्स खाने वालों की कम ही नहीं है हमारे घरों में लोग नूडल्स खाने को एक तरह से क्लास को देखते हैं वही कई लोग नूडल्स खाने के बहुत सौखीन भी पाय जाते हैं ऐसे में अगर आपका बेटा या बेटी कोई भी नूडल्स खाने वालों में सामिर है तो ज़रा समल जाएए क्योंकि हाल में ही एक नूडल्स के प्रेशलिट ब्रैंड के नमूने की जाँच से पता चला है कि इसमें मोनोसोडियम ग्लूआमेट नाम का अमीनोसिद पाया जाता है जो बच्चों के लिए बहुत खतरनाक होता है खबर तो ये भी है कि बीते दिनों में एक मल्टी स्टोर बारखाद देशनर अच्छावम और सदी प्रतादन F.S.D.A. ने छापा मार कर एक ब्रैंड के नमूने को लेकर जाँच कराई जिसके बाद ये बात सामने आई है F.S.D.A. एक्ट के तहट जिस सामगरी में मोनो सोडियम गलुआमेट का पाया जाता है उसके रैपर पर सकी मौझूदगी साफ साफ दर्ज करनी होती है तो ऐसे में आपको अपने बच्चों को इस खतरनाक केमिकल से बचा कर रखना चाहिए तो आए जानते हैं कि जिस नूडल्स को आप इतने चाव से खाते हैं वो दरसल हमारे सरीर के लिए और हमारे लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है जैसा कि आपने अभी देखा कि इस रिपोर्ट में हमने आपको पताया कि नूडल्स में खतरनाक केमिकल मुनो सोडियम ग्लूमेट पाये जाता है जादा नूडल्स खाने से आपके सरीर में रक्त की कमी हो सकती है जादा नूडल का सेवन करना हमारी याददास्त को भी कमजोर करता है जोडों संबंदी समस्याएं भी हमें नूडल के सेवन से ही होती है हमारे सरीर के महत्वपून भाग लिवर को भी नूडल कमजोर कर सकता है नूडल के सेवन से हमारे कानों की सुनने की छमटा भी कम हो सकती है सिरदर्ज की समस्या भी हमें नूडल के सेवन से ही होती है वहीं मुटापे की समस्या भी हमें नूडल का सेवन करने से होती है भूगना लगने की समच्या भी हमें तब ही गेरती है जब हम noodles को जादा खाते हैं noodles में MSG की मात्रा ज्यादा होती है जिससे cancer जैसी बिमारी का बड़ा खत्रा होता है वही नास्ते में noodles का 7 हमारे लिए और जादा खतरनाख होता है क्योंकि इसमें कार्वो हाइड्रेट की मात्रा जादा होती है जो आसानी से नहीं पच्छता नूडल्स का सेवन हमारे सरीर में मौजूद पाचन तंत्र को कमजोर करता है जिससे खाना ठीक से पच्छ नहीं पाता और हमारे पेट में दर्द होता है अगर आप नूडल्स का सेवन 15 से 20 दिन में एक बार करते हैं तो यह हमारी सेहत को नुकसान नहीं पहुचाता पर अगर आप इसका सेवन निरंतर करते हैं तो यह आपकी सेहत के लिए खतरनाक और हानिकाराग साबित हो सकता है तो अब यह आपको तै करना है कि अगर आप नूडल्स खा रहे हैं तो आप अपने स्वास्त का ध्यान रख रहे हैं या नहीं आप अगर नूडल्स निरंतर अपने सेवन में ला रहे हैं तो यह आपके लिए खतरनाक हो सकता है आप noodles का सेवन बराबर कर रहे हैं तो यह आपको इन सभी बिमारियों से रूबरू करा सकता है तो आप समझे कि दो मिनिट का noodles आपके लिए पूरी जिंदगी का सबसे बड़ा समस्या और परिशान लिकलागा सकता है तो जितना हो सके आप noodles का सेवन कम से कम करें अपनी आदतों को धीरे धीरे कम करते जाएं ताकि आप सुरक्षित रह सके क्यूरी एन हल्टेक्स की रिपॉर्ट